अक्का साहेब ने ishaan के सामने रखी बड़ी शर्त, ishaan से मांगी अपनी परवरिश की कीमत। सीरियल ghumhaikisikeypyaarmeiin इन दिनों savi की वजह से भोसले इंस्टीट्यूट में ही नहीं बल्कि भोसले परिवार में भी बवाल मचा हुआ है। आयुष और दुर्वा का सच सबके सामने आने के बाद savi ने भी भोसले इंस्टीट्यूट में रैगिंग के खिलाफ हल्ला बोल दिया है। savi की आवाज अब हर कहीं गूंजने लगी है। तो वहीं अवनी ने ishaan को सारा सच बता दिया है, जिसके बाद ishaan घर वालों के सामने दुर्वा और आयुष का सच बता देते हैं। ishaan आयुष को रेस्टिगेट करने की बात कहते हैं, जिसे सुन अक्का साहेब और बलवंत को गहरा झटका लगता है। बलवंत के सामने ये मुश्किल है कि अगर आयुष को कॉलेज से रेस्टिगेट किया तो उसके पिता मुंबई में भोसले इंस्टीट्यूट के लिए फंडिंग नहीं करेंगे, ऐसे में उनका बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। तो वहीं ishaan ने फैसला कर लिया है कि वो अब सच को जानने के बाद savi को इंसाफ हर कीमत पर दिला कर रहेंगे। अक्का साहेब ishaan को पहले isha और savi के खिलाफ भड़काती हैं और फिर उसे इमोशनल ब्लैकमेल करती हैं। अक्का साहेब ishaan को जताती हैं कि कैसे उसकी अपनी मां ने उसे अपने करियर के लिए छोड़ दिया था और अक्का साहेब ने ishaan के लिए क्या कुछ नहीं किया। अक्का साहेब ने ishaan को सगे बेटे से भी बढ़कर प्यार दिया है और उसी मां की ममता का वास्ता अक्का साहेब ishaan को देती हैं कि वो savi का साथ ना दे और पूरे मामले को शांति से बिना किसी कार्रवाई के सुलझाएं। वेल, अब savi और अक्का साहेब इन दोनों में से किसे चुनते हैं ishaan, ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। For more tv serial news updates, do subscribe News Asteria.